के लिए रूसी सेना का हमला लगातार जारी है। Ukraine के अलग अलग शहरों में लगातार जारी है ये हमले। रूसी हमले का सबसे ज्यादा शिकार हुआ है Ukraine का दूसरा सबसे बड़ा शहर खार्किव। और जो तस्वीरें जंग की सामने आ रही हैं वो दिल दहला देने वाली हैं। तबाही का भयानक मंजर, अलग अलग शहरों में युद्ध के निशान अब देखने को मिल रहे हैं। Ukraine की अगर बात की जाए तो लगातार जो मुख्य शहर हैं Ukraine के उनको निशाना बनाया जा रहा है, वहां की मुख्य इमारतों को निशाना बनाया जा रहा है। और इस बीच बड़ा बयान जेलेंस्की की तरफ से, मुझे उम्मीद है कि हम लड़ाई जीतेंगे। Ukraine पर रूसी हमले का आज 10वां दिन है। Ukraine पर रूस का हमला तेजी से जारी है। रूसी सेना Ukraine के सैन्य बेस तबाह कर चुकी है और जो कुछ बचे हैं उन पर लगातार बमबारी की जा रही है। 10 तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। 10 तस्वीरों में आप जंग की मुकम्मल तस्वीर देख सकते हैं। Kyiv, Kharkiv, Kherson, Odesa, Pskov, Zaporizhzhia, Borodyanka, Mariupol, Khatyn, Chernihiv, शहर शहर पिछले 10 दिनों से रूस का हमला जारी है। जंग की सबसे नई तस्वीर Odesa से आई है। Odesa की ये तस्वीर जहां पर रूसी हमले में एक ब्रिज उड़ गया। ये पुल Odesa को ट्रांसनिस्ट्रिया से जोड़ता था। एक और तस्वीर आपको बता दें रूस के पस्कोव इलाके से आई है, लेकिन एक बार फिर से आपको हम Odesa की ये तस्वीर दिखा दें क्योंकि ये जंग की सबसे नई तस्वीर है। Odesa से आई है ये नई तस्वीर। यहां पर रूसी हमले में एक ब्रिज उड़ गया और धमाका आप देखिए, जबरदस्त धमाका यहां पर हुआ है। Ukraine पर रूस के भीषण हमले लगातार जारी है। इस बीच Odesa पर जो ताजा हमला हुआ, वहां से ये जो तस्वीर सामने आ रही है, इस तस्वीर को आप देखिए। इस हमले में, इस धमाके में एक ब्रिज उड़ गया और बताया जा रहा है कि ये जो पुल है ये Odesa को ट्रांसनिस्ट्रिया से जोड़ता था। तो लगातार अलग अलग शहरों पर अब हमले हो रहे हैं, धमाके हो रहे हैं। एक और तस्वीर आपको दिखाते हैं, रूस के पस्कोव इलाके की ये तस्वीर है। पस्कोव इलाके से कुछ किलोमीटर दूर से ये तस्वीर आई है। यहां से रूसी सेना का लंबा काफिला बढ़ता देखा गया। आप देखिए इन तस्वीरों में। तो ये रूसी काफिला जिसकी कुछ दिन पहले भी सैटेलाइट इमेजेस सामने आई थी, बताया जा रहा था कि करीब 64 किलोमीटर ये रूसी सेना का काफिला है जो धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है, कीव की तरफ भी बढ़ रहा है। लेकिन ये जो तस्वीर हम आपको दिखा रहे थे, ये ड्रोन तस्वीरें भी हम आपको हमले की दिखा रहे हैं, जिससे आप तबाही का मंजर देख सकते हैं। आप समझ सकते हैं कौन कौन से वो हिस्से हैं Ukraine के अलग अलग शहरों के जिनको टारगेट किया गया, जहां पर जबरदस्त धमाके देखने को मिले।